हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। तो आपकी दुआओं से माशाल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। तो आज हम लेकर आए हैं Cheese Corn Sandwich की रेसिपी। जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, कितनी क्रिस्पी है माशाल्लाह, बहुत ही अंदर से यमी बनी है। ये देखिए गाइस, बहुत ही चीज़ी है, बहुत ही क्रीमी है। तो आप इसको फटाफट से बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है एक बाउल, उसमें डालेंगे हम आधी कटी हुई प्याज जो कि बारीक चॉप कर ली है मैंने। आप देख सकते हैं गाइस, मैंने आधी यूज़ की है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न मैंने दो टेबल स्पून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा शिमला मिर्च जो बारीक चॉप किया था मैंने, वो है डाल देंगे। दो हरी मिर्च यूज़ करेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। एक चम्मच हमने डाला है mayonnaise. Mayonnaise आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल दें। मैंने यूज़ किया है थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। अब हम डाल रहे हैं इसमें दो टेबल स्पून भर भर के चीज़ है। चीज़ तो सबकी फेवरेट होती है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप चीज़ ज़्यादा डाल दें। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे इसको। मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है गाइस, आप देख सकते हैं। अब स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम ब्रेड को देख लेते हैं। मैंने लिया है चार ब्रेड के स्लाइसेस हैं। दो ब्रेड को हम अलग कर लेंगे। दो में हम बटर लगाएँगे अच्छी तरीके से। बटर आप कम ज़्यादा लगा सकते हैं गाइस, अगर आपको कम खाने हैं तो कम लगाइए, लेकिन बटर जितना भी लगाएँगे sandwich उतनी क्रिस्पी बनेगी। दूसरी ब्रेड पर भी हम इसी तरह से बटर लगा लेंगे गाइस, जैसे मैंने पहले लगाया था। अब मैंने दोनों स्लाइसेस पर लगा लिया है। अब हम इस पर डालेंगे अपनी स्टफिंग को। जितनी भी स्टफिंग है ना, मेरी दोनों ब्रेड पर आराम से लग जाएगी और यूज़ भी हो जाएगी, बचेगी भी नहीं। तो हम इसको हल्के हल्के हाथों से फैलाएँगे और पूरी स्टफिंग को हम यूज़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं गाइस, पूरी स्टफिंग का मैंने यूज़ कर लिया है। तो मैंने बहुत अच्छे से लगा दिया है। अब दूसरी ब्रेड का स्लाइस ले लेंगे और उसमें हम अच्छी तरीके से बटर लगाएँगे, जैसे पहले हमने किया था वैसे ही हमें करना है। बटर हम जितना भी लगाएँगे उतनी क्रिस्पी हमारी sandwich बनकर तैयार होगी। दोनों ब्रेड पर हम इसी तरह से बटर लगा लेंगे।
आप देख सकते हैं मैंने लगा लिया है दोनों ब्रेड पर। अब हम इसको बंद करेंगे। इसको हल्के हल्के हाथों से हम प्रेस करेंगे। अब दूसरा भी उसी तरह से रख देंगे और हल्के हल्के हाथों से हम दबाएंगे थोड़ा सा। देख सकते हैं गाइस, आपको इस तरह से दबा लेना है। ये रेडी हो चुकी है। अब मैंने एक पैन गैस पे रख दिया है। एकदम लो फ्लेम रखेंगे, उसमें हम लगाएंगे बटर हल्का सा, चारों तरफ हम फैलाएंगे बटर लगाकर। फ्लेम हमारी मीडियम ही होनी चाहिए। चारों तरफ हम अच्छे से बटर लगा लेंगे। उसमें अब हम अपने ब्रेड के स्लाइसेस रख देंगे। फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है गाइस, वरना क्रिस्पी नहीं होंगी, जल जाएंगी। अब हम ऊपर से भी इसके बटर लगा लेंगे। दोनों ब्रेड में हमें अच्छी तरीके से बटर लगा लेना है। अब हम इसको हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे ताकि हमारी ब्रेड अच्छे से नीचे से ब्राउन हो जाए और क्रिस्पी बने। अब हम इसका बटर जो है ना गाइस, जो पैन में बटर है उसको हम पूरी तरीके से इस्तेमाल कर लेंगे। ऐसे घुमा घुमा के हम ब्रेड पे लगा लेंगे। पाँच से छः मिनट तक हमें इसको पकाना है सिर्फ। अब हम इसको पाँच से छः मिनट तक हो गए हैं। अब हम इसको पलट देते हैं और आपको दिखाते हैं कैसा कलर आया है। तो ये देखिए गाइस, कित-, माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आया है। और अब हम इसको थोड़ा सा हल्का सा प्रेस करेंगे और दूसरी ब्रेड को भी हम पलट देंगे इसी तरह से। आप देख सकते हैं गाइस, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा कलर आया है, कितनी क्रिस्पी लग रही है ऊपर से। अब हम पाँच से छः मिनट तक नीचे की तरफ भी पकाएंगे। पाँच से छः मिनट हो गए हैं गाइस। अब हम इसको आपको दिखाते हैं, दोनों तरफ से ये बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए गाइस, कितना बढ़िया कलर आया है और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हुई है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको निकाल लेंगे। अब मैंने इसको रख लिया है। अब हम इसको कट करके आपको दिखाएंगे। माशाल्लाह कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त बनकर तैयार हुई है। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये देखिए गाइस, कितनी ज़्यादा क्रीमी लग रही है अंदर से, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार हुई है।
गाइस, अगर आपको अपने बच्चों के टिफ़िन में बना कर देना है तो बहुत ही पाँच मिनट में बन जाने वाली रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दें और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता दें कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।